दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टेक्निक्स के बारे में बताने जा रहा हूं जो अगर सही हाथों में हो तो बहुत हेल्पफुल हो सकती है और अगर गलत हाथों में हो तो बहुत हार्मफुल भी। आज की इस वीडियो में हम लोग डार्क साइकोलॉजी की बात करेंगे। इसमें मैं आपको दो टेक्निक्स के बारे में बताऊंगा, गैस लाइटिंग और emotional manipulation. बहुत हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
डार्क साइकोलॉजी एक ऐसी टेक्निक है जिससे लोग आपको इमोशनली मैनिपुलेट करते हैं, लेकिन आप इसे सिर्फ नॉलेज की तरह सीखो खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए। जैसे आपने अपने आसपास देखा होगा, कई लोगों के साथ में ऑनलाइन स्कैम्स हो जाते हैं। अब तो गवर्नमेंट भी इतनी अवेयरनेस फैला रही है कि अपना ओटीपी किसी के साथ में शेयर मत करो, अपना क्यूआर कोड किसी के साथ में शेयर मत करो। फिर भी कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो इन स्कैमर्स के जाल में फंस जाते हैं। जैसा जैसा वो स्कैमर्स बोलते जाते हैं वैसा वैसा ये लोग करते जाते हैं। रीज़न साफ है, डार्क साइकोलॉजी। अब मैं सिर्फ ऑनलाइन स्कैम्स की बात नहीं कर रहा हूँ, डे टू डे लाइफ में भी हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अलग-अलग तरीक़ों से हमें इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं। जैसे गैस लाइटिंग हो गई, emotional manipulation हो गया। जैसे मैं एक एग्जांपल देकर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, एक टेक्निक होती है जिसमें आप हार्मलेसली किसी को रिजेक्ट करते हो। जैसे अ, कोई लड़का है, उसने एक लड़की को जाके बोला कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तो वो लड़की डायरेक्टली उसे रिजेक्ट नहीं करेगी, हार्मलेसली रिजेक्ट करेगी। वो लड़की बोलेगी कि हाँ पसंद तो मैं भी तुम्हें करती हूँ, लेकिन कॉन्स्टेंटली वो उसे अवॉइड करना शुरू कर देगी। वो अगर कुछ बोले तो उसकी बात पर ध्यान नहीं देना, उसने अगर कोई मैसेज किया तो उस मैसेज को देख कर के भी अनदेखा कर देना। तो इससे क्या होता है, किसी पालतू जानवर की तरह वो इंसान उसके पीछे पीछे लग जाता है। ऑब्सेशन पैदा करने की एक टेक्निक होती है ये। या फिर कुछ टाइम के लिए किसी की नज़रों से ऐसे दूर हो जाना कि उसकी जान अटक जाए, या फिर अगर वो ध्यान ना भी दे तो थोड़ी दिनों में ध्यान देने लगेगा। वो आपको फ़ोन करे तो फ़ोन भी मत उठाओ, कोई रिप्लाई मत दो, फिर अचानक से उसके सामने आ जाओ। तो इससे अटैचमेंट बढ़ता है, खोने का डर पैदा होता है। ये सब डार्क साइकोलॉजी का पार्ट है। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान एक बार मैनिपुलेट हो गया तो दूसरी बार नहीं होगा, बल्कि वो सेम गलती बार बार करेगा। जैसे आप दिन रात कितनी भी अवेयरनेस फैला लो, आप बच्चों में इतनी अवेयरनेस फैलाते हो कि ड्रग्स बर्बाद कर देगी, ड्रग्स से ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती है, लेकिन तब भी बच्चे इसमें घुसते जा रहे हैं ना, कौन रोक लेता है। तो ऐसे में आपको इन सब चीज़ों से बचने के लिए, अपने इमोशनल डिफेंस के लिए डार्क साइकोलॉजी सीखनी होगी। तो सबसे पहली टेक्निक की हम लोग बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट और फेमस टेक्निक है गैस लाइटिंग। मीडिया में भी इस वर्ड का बहुत यूज़ किया जाता है आजकल। गैस लाइटिंग क्या है ये टेक्निक? एक फेमस ड्रामेटिस्ट थे पैट्रिक हैमिल्टन, उन्होंने एक ड्रामा लिखा था गैस लाइट नाम का 1939 में।
उस ड्रामा से ये टर्म निकल कर आई है। उस ड्रामा में क्या होता है, एक हस्बैंड अपनी वाइफ को साइकोलॉजिकली मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है। उसे यकीन दिलवाने में लगा रहता है कि वो पागल हो चुकी है। अपने घर की छोटी छोटी चीज़ों को इधर उधर करके वो उसको यकीन दिलवाता है कि सच में वो पागल हो गई है। और इसमें वो यूज़ करता है घर में मौजूद एक गैस लाइट का, लालटेन होता है ना उसका। और आज इस टेक्निक का यूज़ करते हैं काफ़ी सारे लोग इमोशनली अब्यूज़ करने के लिए, ताकि इंसान खुद पर ही डाउट करने लगे। जैसे अगर आपके आसपास कोई भी ऐसी चीज़ें बोल रहा है तो समझ जाओ कि वो गैस लाइटर है। कैसी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी कि गैस लाइटिंग हमेशा इंटेंशनली होती है दोस्तों। बोलने वाला अच्छे से जानता है कि वो क्या बोल रहा है और ऐसा बोलने से क्या रिजल्ट हो सकता है। तो ऐसी क्या चीज़ें हैं जो गैस लाइटर बोलता है? वो ऐसा बोलता है, लेकिन मैंने तुम्हारे साथ ऐसा किया ही क्या है? अगर कोई इंसान ये बात जानते हुए भी कि उसने क्या किया है ऐसा सवाल पूछता है कि लेकिन मैंने तुम्हारे साथ ऐसा किया ही क्या है, तो समझ जाओ वो आपको सेल्फ डाउट में डालने की कोशिश कर रहा है। ये गैस लाइटिंग की एक टेक्निक होती है। या फिर अगर कोई बोले यार सॉरी लेकिन मैंने नहीं सोचा था तू मेरी बात को इस तरीके से लेगा या लेगी। देखो, इस लाइन का मतलब ये नहीं है कि वो आपसे सच में माफ़ी मांग रहा है, बल्कि वो आपको फील करवाना चाहता है कि प्रॉब्लम तुम में ही है, अपने आप को बदलो, अपने आप को बदल ले। या फिर अगर कोई आपको बोले कि तुम्हारी नेगेटिविटी मुझे भी नेगेटिव बना देती है, या फिर ऐसा बोले कि तुझे इलाज की ज़रूरत है, ये कुछ ऐसे सेंटेंस हैं जो डायरेक्टली जाकर दिल में लगते हैं। तो एक गैसलाइटर सोच समझकर, मौका और टाइम देखकर कि किस टाइम पर सामने वाले को ये बात जाकर डायरेक्टली हार्ट में लगेगी, वो सोच समझकर बोलता है। और इन लाइनों से आप खुद को ही एक प्रॉब्लम समझने लगते हो। तो गैस लाइटिंग एक फेमस टेक्निक है। नेक्स्ट टेक्निक है emotional manipulation. ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें कोई भी फंस सकता है दोस्तों, कितना भी समझदार आदमी हो इसमें फंस सकता है, क्योंकि इसे यूज़ करने वाला अपने हर एक एक्शन को बड़ा केयरफुली जानबूझकर यूज़ करता है। उसे कोई जल्दबाजी नहीं होती। वो बड़ी चालाकी से दूसरे इंसान के बिहेवियर को, उसके इमोशंस को और सबसे इंपॉर्टेंटली उसके थॉट प्रोसेस को पकड़ता है। कैसे? जैसे उसके साथ में गिल्ट ट्रिपिंग करता है। इसमें वो आपसे बोलेगा, यार मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी, तुझ पर तो यार इतना विश्वास था मुझे। ये लाइन बोलकर वो तुम्हें गिल्टी फील करवाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे सेंटेंस बोलकर जिससे आप ओवर थिंकिंग करने लगो, अपने आप को ब्लेम करने लगो। या फिर इस टेक्निक में वो आपके साथ रहकर ये समझने की कोशिश करेंगे कि आपकी इनसिक्योरिटीज़ क्या है और फिर उन इनसिक्योरिटीज़ का वो फ़ायदा लेंगे, एडवांटेज लेंगे। जैसे आप अगर अपने झड़ते बालों से परेशान हो तो वो आपको हमेशा इसी बात पर पॉइंट करेंगे, पिंच करेंगे, यार तेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं, कितनी भी ऑयलिंग कर ले ये रुकेंगे नहीं अब।
तू ये ट्राई कर। या फिर ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी यही किया जाता है, आपकी इनसिक्योरिटीज़ का फ़ायदा उठाया जाता है emotional manipulation करने के लिए कि ये क्रीम लगाओ और निखार पाओ, ये तेल लगाओ और बाल पाओ। सेम आपके साथ में ये emotional manipulation करने वाला मैनिपुलेटर भी बार बार आपकी इनसिक्योरिटी को ही अपना वेपन बनाएगा ताकि आप डाउट में आ जाओ, ताकि तुम खुद को ही नापसंद करने लगो, आपका कॉन्फिडेंस तो डाउन हो और उसका कॉन्फिडेंस बढ़े। तो ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स है दोस्तों, एक वीडियो में कवर करना मुश्किल है। उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी वीडियो से आपको ये दो टेक्निक्स समझ में आई होगी। चलिए आगे और टेक्निक्स की बात करेंगे, फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये डार्क साइकोलॉजी कुछ हद तक समझ में आई होगी। ऐसी और भी वीडियोस बनेगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।